तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashant Sharma और आज हम एनालाइज करेंगे KCP लिमिटेड कंपनी को। बात करें तो स्मॉल कैप की कंपनी है और काफ़ी अलग टाइप के बिजनेस कंपनी इन्वॉल्व है और आज की इस video में इसी कंपनी का हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और डिटेल में हम कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले कंपनी का हम पूरा बिजनेस प्रोफाइल चेक करेंगे, उसके साथ साथ पिछले पाँच साल कंपनी का फाइनेंशियल डेटा चेक करेंगे जिससे हमें कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में अच्छे से इन्फॉर्मेशन मिल सके। और लास्ट में हम कंपनी की वैल्यूएशन करेंगे जिसमें ये पता लग सके जो आज की डेट में कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है वो उसके अर्निंग के हिसाब से हमें सस्ते शेयर मिल रहे हैं या फिर महंगे शेयर मिल रहे हैं। दूसरी आपको एक बात और बता दें, ये जो video है ये हम अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड पे बना रहे हैं और अगर आप भी चाहते हैं हम आपके लिए किसी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करें तो हमारे video के कमेंट बॉक्स में उस कंपनी का आप नाम लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द video बना के आपको उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे दें। लेकिन एक रिक्वेस्ट है, काफ़ी सारी रिक्वेस्ट ऑलरेडी हमारे पास आई हुई हैं, तो थोड़ा अभी हमें टाइम लग रहा है, थोड़ा वेट आपको करना पड़ सकता है, लेकिन video हम लोग कोशिश करेंगे कि फिर भी जल्दी जल्दी बनाने की, तो हो सकता है थोड़ा आपको टाइम देना पड़े हमें। तो और हम बात करते हैं अपनी कंपनी KCP लिमिटेड के बारे में। और अगर हम बात करें कंपनी के बिजनेस सेगमेंट की, तो कंपनी मेनली पांच बिजनेस सेगमेंट में काम करती है। सबसे पहला है सीमेंट बिजनेस। यहाँ से कंपनी को सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है 56% का और कंपनी के दो सीमेंट प्लांट हैं आंध्र प्रदेश के अंदर और कंपनी की जो टोटल कैपेसिटी है वो है 4.3 मिलियन टन्स पर एनम की और कंपनी मेनली प्रीमियम ग्रेड का सीमेंट बनाती है इंडिया के अंदर और इंडिया में ज़्यादातर कंपनी की सेल है। दूसरा कंपनी का शुगर बिजनेस, यहाँ से कंपनी को 40% आता है और कंपनी का जो शुगर बिजनेस है वो वियतनाम के अंदर है और कंपनी की जो टोटल शुगर क्रशिंग कैपेसिटी है वो 11,000 टन पर एनम की है, जो कि अच्छी खासी है। और वियतनाम में देखें तो टॉप फाइव प्रोड्यूसर में से एक कंपनी है ये शुगर के अंदर। उसके बाद कंपनी हैवी इंजीनियरिंग बिजनेस भी करती है, यहाँ से कंपनी को तीन परसेंट में आता है। तो मेनली कंपनी को 46% सीमेंट से और 40% शुगर से, यानी कि हो गया 96% जो रेवेन्यू वो इन दो सेगमेंट से आता है। और हैवी इंजीनियरिंग बिजनेस जो कंपनी करती है वहाँ से तीन परसेंट होता है। और कंपनी हैवी इक्विपमेंट बनाती है सीमेंट की इंडस्ट्री के लिए, शुगर के लिए, पावर, माइनिंग, इस तरह की इंडस्ट्री कंपनी हैवी इक्विपमेंट्स बनाती है। बात करें तो कंपनी की एसोसिएशन इसरो के साथ भी है, है स्मॉल कैप कंपनी, लेकिन कंपनी अच्छा इंजीनियरिंग काम करती है, इसलिए इसरो के साथ भी कंपनी की पार्टनरशिप है और कम, कम से कम 30 साल से, तीन डिकेड से कंपनी उसके साथ काम कर रही है। और कंपनी इसरो को जो है वो फ्लाइट हार्डवेयर सप्लाई करती है रॉकेट व्हीकल्स के लिए। उसके अलावा और बहुत सारे काफ़ी सारे हार्डवेयर हैं वो भी कंपनी इसरो को यहाँ देखें तो प्रोवाइड करती है। तो कंपनी काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स होंगे तभी इसरो ने उनको अप्रूव करा है और उनके प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं। उसका कंपनी होटल बिजनेस भी है, यहाँ से कंपनी को वन परसेंट होता है। और कंपनी का एक ही होटल है, मर्क्यूरी होटल, हैदराबाद में कंपनी उसको भी ओन करती है और ऑपरेट करती है। उसके बाद करें तो कंपनी पांचवा बिजनेस है पावर बिजनेस। यहाँ से कंपनी को रेवेन्यू नहीं आता क्योंकि कंपनी जो है कैप्टिव यूज़ के लिए, यानी कि अपने इंटरनल कंजप्शन के लिए अपने जो बिजनेस कंपनी रन कर रही है, जैसे सीमेंट है, दूसरे बिजनेस है, उनको चलाने के लिए जो पावर रिक्वायर्ड होती है वो कंपनी अपने पावर खुद से जनरेट करती है। उसमें कंपनी के पास में 34 मेगावाट्स का टोटल कैपेसिटी है। उसमें company hydro power, wind mill, thermal, solar सभी तरह के पावर जनरेशन करके अपने खुद के लिए ज़्यादातर वो यूज़ करती है।
तो ऐसा कंपनी मेनली पांच बिजनेस सेगमेंट में काम करती है, लेकिन दो मेन बिजनेस आपको पता है शुगर का और सीमेंट का, वहाँ से कंपनी को ज़्यादातर रेवेन्यू आता है। उसके बाद करें कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो प्रोमोटर्स के पास में कंपनी के 44% शेयर्स हैं, एफ आई के पास में 1.7% है, डी आई के पास में 0.5% है और पब्लिक और अदर्स के पास में 54% शेयर है। तो ज़्यादातर शेयर बात करें तो 54% पब्लिक के पास है, प्रमोटर से भी ज़्यादा। तो ऐसे देखें तो कंपनी का पूरा बिजनेस फाइल, तो कंपनी ठीक ठाक बिजनेस करती है, सीमेंट और शुगर से कंपनी को ज़्यादा रेवेन्यू आता है और प्रमोटर्स अच्छा खासा 44% शेयर कर, होल्ड करते हैं, लेकिन पब्लिक ने ज़्यादा शेयर लिए क्योंकि छोटी कंपनी है तो ज़्यादातर लोगों को रहता है कि कल को बड़ी हो जाएगी तो मल्टी बैगर बन सकती है। मेरे ख्याल से उसी हिसाब से देखें तो कंपनी का यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में दिखाई दे रहा है। तो ठीक ठाक कंपनी का बिजनेस प्रोफाइल है, स्मॉल कैप कंपनी है, उसी तरह सारी चीज़ें हैं, तो कंपनी अच्छा खासा बिजनेस प्रोफाइल यहाँ देखें तो होल्ड करती है। और अब हम बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि पिछले पाँच साल में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स में कैसी ग्रोथ आई है। उसके लिए चेक करते हैं कंपनी के पिछले पाँच साल का डेटा। और यहाँ पे सबसे चेक करते हैं कंपनी का रेवेन्यू, तो 2020 में कंपनी में थे 1424 करोड़ के, जो कि काफ़ी अच्छे से इंक्रीज होकर 2024 में अट्ठाईस सौ सैंतालीस करोड़, यानी कि पिछले पाँच साल में कंपनी का रेवेन्यू डबल हो गया है। काफ़ी अच्छी ग्रोथ कंपनी ने अपने सेल्स और रेवेन्यू में दिखाई है। बात करें परसेंटेज में तो 11% के काफ़ी अच्छे सीजर से पिछले पाँच साल में कंपनी ने अपने रेवेन्यू में ग्रोथ दिखाई है, तो काफ़ी अच्छे से कंपनी अपना बिजनेस इंक्रीज कर रही है। उसके बाद करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो 13%, फिर 22%, 18%। 2023 में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट ज़्यादा कम हो गया 8% का। अदरवाइज देखें तो कंपनी बारह पंद्रह परसेंट के बारह परसेंट से पंद्रह परसेंट के बीच में कंपनी अच्छे से अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी मैनेज कर रही है, क्योंकि अलग अलग टाइप की कंपनी बिजनेस में है तो कभी किसी में अप किसी में डाउन उस चीज़ें होती होंगी, उसी का यहाँ पे इफेक्ट हमें दिखाई दे रहा है। उसके बाद बात करें कंपनी नेट प्रॉफिट की, तो जैसे जैसे ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम ज़्यादा हुआ है वैसे ही कंपनी का नेट प्रॉफिट भी कम ज़्यादा दिखाई दे रहा है। 2022 में 240 करोड़ था, 2024 में काफ़ी अच्छे से 280 करोड़ का कंपनी प्रॉफिट लेके आई है। तो प्रॉफिट देखें तो अप डाउन हुआ है, जैसे जैसे ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हुआ है, कम या ज़्यादा हुआ है, वैसे ही नेट प्रॉफिट भी कम ज़्यादा कंपनी का दिखाई दे रहा है। फिर बात करें फ्री कैश फ्लो की, तो पिछले पाँच साल में कंपनी सिर्फ एक बार नेगेटिव फ्री कैश फ्लो गई है 2023 में। उसके अलावा कंपनी चार साल देखें तो पॉजिटिव फ्री कैश फ्लो, तो कंपनी काफ़ी अच्छे से फ्री कैश फ्लो भी मैनेज करती है। उसके बाद करें डिविडेंड पेमेंट की, तो कंपनी सात परसेंट, तीन परसेंट, मतलब सात आठ परसेंट की एवरेज आएगी पिछले पाँच साल की, तो थोड़ा बहुत कंपनी डिविडेंड पेमेंट करती है, क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी है, पैसा रिक्वायर्ड है, ज़्यादा डिविडेंड पेमेंट करने नहीं है, कंपनी अपना बिजनेस को इंक्रीज करने में ज़्यादा पैसा यूज़ करना चाहती है, उसी हिसाब से कंपनी थोड़ा बहुत डिविडेंड पेमेंट करती है। फिर बात करें कंपनी के डेट बाय इक्विटी की, कि कंपनी ने कितना लोन लिया हुआ है और कितना खुद का पैसा इन्वेस्ट किया है, तो कंपनी का डेट बाय इक्विटी शेयर है 0.34 का, यानी कि कंपनी ने सौ रुपये के अगेंस्ट चौंतीस रुपये लोन भी लिया हुआ है, तो कंपनी अच्छा खासा लोन भी होल्ड करती है। लेकिन बात करें जो भी कंपनी अगर लोन होल्ड करती है तो उसके अगेंस्ट हम अगला पैरामीटर चेक करते हैं कंपनी के पास कितना पैसा अवेलेबल है उसके इंटरेस्ट को पेमेंट करने के लिए, जो हर साल उसको पेमेंट करना होता है। यहाँ आप देखें तो कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज हो रहा है एट टाइम्स, यानी कि आठ गुना पैसा उसको अच्छे से अवेलेबल है, आठ साल तक वो आराम से अपना इंटरेस्ट पेमेंट कर सकती है, ये इसका मतलब है। तो कंपनी डेट जरूर होल्ड करती है, लेकिन फिर भी कंपनी के पास काफ़ी अच्छे से पैसा अवेलेबल है उसके इंटरेस्ट को पेमेंट करने के लिए।
तो बात करें तो कैपिटल वाइज काफ़ी अच्छी कंपनी है। फिर बात करें रिटर्न इक्विटी की, तो लास्ट ईयर कंपनी का रिटर्न इक्विटी आ रहा है चौदह परसेंट का और पिछले पाँच साल की एवरेज आ रही है ग्यारह परसेंट की। तो ये बिल्कुल मार्जिन पे है। पंद्रह परसेंट कम से कम होना चाहिए कंपनी का रिटर्न इक्विटी, तो पिछले साल का चौदह परसेंट है और पिछले पाँच साल की बात करें तो पंद्रह परसेंट से नीचे ही कंपनी का आर ओ आ रहा है। तो बहुत ज़्यादा कंपनी रिटर्न अपने इन्वेस्टर के पैसे के ऊपर जनरेट नहीं करती है। तो कुल मिलाकर मैं देखूँ सारे फाइनेंशियल तो ठीक ठाक कंपनी फाइनेंशियल हैं, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल भी ये नहीं कहे, कहे जा सकते हैं। और अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में कि आज के में कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है वो इसकी अर्निंग के हिसाब से हमें सस्ते शेयर मिले या फिर महंगे शेयर मिल रहे हैं। और मैं बता दूं इस तरह की कंपनी की वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूँ डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस। उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो को वैल्यू करते हैं, कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट कर पा रही है उसके हिसाब से इसकी कितनी वैल्यू बनती है। और यहाँ पे हमने कंपनी के फ्री कैश फ्लो का डेटा चेक किया था तो दो हज़ार बाईस में कंपनी था एक सौ उनतीस करोड़, दो हज़ार तेईस में नेगेटिव गया बहत्तर करोड़ और फिर दो हज़ार चौबीस में पॉजिटिव फ्री कैश फ्लो आया तिहत्तर करोड़ का। अब क्योंकि इसमें तीनों में डिफरेंस आ रहा है तो पिछले तीन साल कंपनी की फ्री कैश फ्लो की हम एवरेज ले लेते हैं और पिछले तीन साल कंपनी की फ्री कैश फ्लो की एवरेज आ रही है पचास करोड़ रुपये, यानी कि लगभग पचास करोड़ रुपये हर साल company free cash flow generate करती है। और इस फ्री कैश कैश फ्लो के हिसाब से जो पूरी कंपनी की वैल्यू बनती है वो आती है दो हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये, यानी कि पच्चीस सौ करोड़ रुपये हमें इन्वेस्ट करने पड़ेंगे अगर हम पचास करोड़ रुपये हर साल फ्री कैश फ्लो लेना, लेना चाहते हैं इस कंपनी जो ये इस वैल्यूएशन का मतलब है। अब इसको नंबर ऑफ शेयर से अगर हम डिवाइड करेंगे तो कंपनी की पर शेयर की फेयर वैल्यू निकल के आएगी। ठीक है, कंपनी कितना जो फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है उस सबसे पर शेयर की फेयर वैल्यू कितनी बनती है। और यहाँ देखें तो कंपनी की पर शेयर की फेयर वैल्यू है दो सौ रुपये, यानी कि दो सौ रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से अगर हम KCP लिमिटेड कंपनी इन्वेस्ट करेंगे तो कंपनी को फेयर प्राइस पर खरीदेंगे कि ठीक है कंपनी इतना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है तो उसके हिसाब से इतनी इसकी वैल्यू बनती है। लेकिन जैसा हम हमेशा बात करते हैं कि अगर किसी भी कंपनी को फेयर प्राइस पे या फिर ओवर वैल्यूएशन में हम खरीदेंगे तो हमारा बहुत ज़्यादा रिस्क इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि जो भी डेटा हमने चेक किया है वो सब पास्ट रिकॉर्ड है। और खास करके इस तरह की कंपनी की बात करें तो स्मॉल कैप की कंपनी है, इनमें बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन होती है, कभी प्राइस अप हो गया, कभी डाउन हो गया, कभी ऑपरेटर्स बीच में आ गए, कभी लोगों के सेंटीमेंट्स कंपनी के साथ हैं, कभी नहीं है, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो इस तरह की कंपनीज को तो खास करके हमें मार्जिन सेफ्टी के साथ ही इन्वेस्ट करना चाहिए। और ये तो हो गया हमारा प्राइस दो सौ रुपये फेयर वैल्यू। अब बात करते हैं कंपनी के करंट शेयर प्राइस की। तो अभी जो कंपनी का शेयर प्राइस आ रहा है वो ढाई सौ रुपये के आसपास कंपनी शेयर ट्रेड कर रहे हैं। और ढाई सौ रुपये के हिसाब से देखें तो दो सौ फेयर वैल्यू, ढाई सौ तो क्लियर दिखाई दे रहा है कंपनी ओवर वैल्यूएशन में है, पच्चीस परसेंट ज़्यादा उसकी फेयर वैल्यू से मिल रही है, मार्जिन सेफ्टी तो अवेलेबल ही नहीं है। तो उस हिसाब से बात करें तो स्मॉल कैप की कंपनी है, ठीक ठाक कंपनी फाइनेंशियल होल्ड करती है, काफ़ी सारे अलग टाइप के बिजनेस भी कर रही है। तो बहुत बढ़िया कंपनी मुझे ऐसी नहीं लगी कि हाँ भी बड़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंपनी है या सस्ती मिल रही है। तो उस हिसाब से देखें तो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन नहीं है Invesment के लिए। कंपनी अच्छी हो सकती है, हो सकता है लॉन्ग टर्म में अच्छा बिजनेस कर जाए, लेकिन अभी एक तो प्राइस ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी मतलब मार्केट पोजीशन या वो सब चीज़ें भी नहीं है। छोटा मोटा कंपनी ठीक ठाक बिजनेस कर रही है। अभी हमने लास्ट वीक में बहुत सारी ऐसी कंपनी एनालाइज करी है, IT की और दूसरी कंपनियां जो काफ़ी सस्ते दाम मिल रही हैं, बहुत ही बढ़िया बिजनेस प्रोफाइल है सब चीज़ें, तो उस ऑप्शन को हम देख सकते हैं। और बहुत सारे ऑप्शन है। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया हुआ है तो ठीक है, आप इन्वेस्टेड रह सकते हैं अगर आपको लग रहा है।
लेकिन मेरे हिसाब से नया पैसा अभी सही टाइम नहीं इस कंपनी में डालने के लिए, क्योंकि और बहुत सारे ऑप्शन हमें मिल सकते हैं जो अच्छी कंपनी है, सस्ते प्राइस मिल रहे हैं, हम उनको देख सकते हैं। तो मुझे कंपनी ठीक ठाक लगी, लेकिन ऐसा नहीं कि बिल्कुल हाँ हंड्रेड परसेंट Invesment में जाना चाहिए, ऐसा मेरे को भी नहीं लग रहा है। तो उससे बात करें तो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, आपको क्या लग रहा है, आपको कंपनी में अगर और कोई नॉलेज है तो आप अपना होमवर्क कीजिए, फिर डिसाइड कीजिए आपको इन्वेस्ट करना है नहीं करना है। तो इससे बात करें तो KCP लिमिटेड के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी। आपने इस वीडियो को देखने के लिए और मुझे इतना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।